नमस्कार दोस्तो डूपल 7 in Hindi में आपका सौगत है दोस्तो हमने पिछले वीडियो में कवर किया था कि डूपल कैसे इंस्ट्रॉल करते हैं अपने लोकल मिशीन में वो हमने कम्प्लेट कर लिया है दोस्तों इस वीडियो में हम cover करेंगे Drupal का administrator panel कि हम अगर website development करने जा रहें Drupal में तो हमें कम से कम इतना तो पता ही होना चाहिए कि यह जो Drupal का admin panel है वह कैसे work करता है तो उसके लिए step by step हम सब cover करेंगे ठीक है सबसे पहले यह आपको एक black रंग की पट्टी दिखाई दे रही है मिनो जहां पर dashboard content structure appearance people modules configuration report यह सब दिख रहा है add content find content सब content यहां से content add कर सकते कैसे वो करेंगे वह इस वीडियो में cover करेंगे मैं चल दें लिए कुछ जो जादा अद्मिनिस्टर्टर पेनल में जो जो होता है उसको cover करूंगा कि बहुत बहुत बड़ा एड्मिनिस्टर पैनल है तो सब कबर करना इस वीडियो में थोड़ा मुश्किल रहेगा तो दोस्तों सबसे पहले इस कंफ्रिकेशन कंफ्रिकेशन में क्लिक करेंगे तो यहां पर देखिए कुछ लिंक्स हैं अकाउंट सेटिंग साइट इंफ्रमे जो साइट इंफरमिशन दी थी वह है ठीक है यहां पर यह बता रहे है नमब़र आप्योंस्ट आन फ्रेंड पेज तो अगर हम अपने friend page पे post डालते हैं तो एक page पे number of post कितने होने चीए वो हम यहां से set कर सकते हैं दूसरा यहां से हम front page अपने website का जो चाहें वो set कर सकते हैं अगर आप कुछ और home page set करना चाहते हैं तो यहां से वो change करके set कर सकते हैं यहां से आप अपनी error जो हम कुछ user find करता है नहीं मिलती है इसको वो चीज वो page नहीं मिलता है तो वो किस page पे है 403 का जो 404 का जो आप भी page set करना चाहें वो यहां से आप set कर सकते हैं जो आप page करना चाहें page set करना चाहें configuration में जलते हैं और कुछ देखते हैं account setting में account setting में देखिए user यह यहां से सारी information है अकॉंट से रिलेटर ठीक है जोस्तो और एक किसमें important part आता है performance का जोस्तो डूपल 7 में अगर आप कुछ करते हैं और वो change नहीं होता है तो वो cash का issue होता है तो उसको उसको दूर करने के लिए clear cash करनी पड़ती है यह important part है डूपल 7 का तो cash clear करना है जैसे कुछ block बनाया या कुछ custom development किया तो cash clear करने पड़ेगे ठीक दोस्तो एक यह performance पे के side में आ रहा है प्लस का आइकन अगर हम इस पर click कर देंगे क्योंकि यह performance clear cash यह हमें इस link पर बार बार जाना पड़ेगा तो हम यह shortcut बना सकते हैं जैसे अभी हम इस पर क्लिक कर देंगे तो यह इसका shortcut बन गया देखिए यह यहाँ पर shortcut बन गया अब क्या है आप जैसे अपनी side पर आप कहीं भी होंगे आप performance पर click करेंगे तो यह सीधा shortcut बना देगा ठीक है ऐसे cash clear कर देगे तो आप यहाँ से edit shortcuts क्लिक करके आप अपना जो चाहिए shortcuts बना सकते हैं ठीक है configuration में चलते हैं और क्या देखते हैं important चीज़े दोस्तों एक और important चीज़े हैं आपर यह login and error कि हम अपनी website पर किस टाइप की error so करना चाहते हैं तो अभी जैसे default में आप all messages so है और कितने message cover कर रहा है ठीक है और अगर में देखना है कि हमारी website में कहां error आ रही है किस टाइप की error तो यह दोस्तों यह error log बनती है स्टेटस बनते हैं error log बनती किस type के हैं यहां से हम clear कर सकते हैं पूरे error अगर हमें नहीं चाहिए error और यह filter है किस type के error हमें फाइंड करने हैं ठीक टाइप action chron system used तो जितनी भी रूपल 7 website पर जो activity होती है वो सब यहां step by step records होती है chron job अगर चला तो भी देखिए chron job चला तो भी record हुगा ठीक है तो यह पूरी इसके log बनते हैं अगर कोई हमारी PHP से related error आएगी तो अब जब हम यहां पभी PHP में इंस्टॉल नहीं है इंस्टॉल करेंगे इसका module होता है अगर तो इंस्टॉल करेंगे तो हम यहां PHP के भी error यहां से find कर सकते हैं ठीक है और अगर हमें हाँ module यह देखें आपर यह जो कोर के जो भी हमने जब डूपल इस्टॉल किया था तो कोर की सारे module इंस्टॉल हुए है अभी हम contributed module और भी इंस्टॉल करेंगे तो निचे आएंगे अभी यहां से अगर हमें कोई module disable enable करना है तो हम इस बटन पर चेक बॉक्स पर क्लिक करके और यहां पर save करके इसको enable disable कर सकते हैं disable करना तो अंचेक कर देंगे इस टाइप का और यह इसकी अगर कुछ settings होंगी तो यह इस टाइप का यह पर perform पर permission भी अगर module को कुछ देनी है किस किस को permission देनी है वह यहां से सेट कर सकते हैं इस तरीके से सेट करते हैं हम कभी सेट करेंगे तो और अच्छे से देखेंगे ठीक है और appearance appearance में दोस्तो थीम से related बाते आती हैं जैसे अभी हमारी by default जो टूपल सेमन में थीम चल रही है वो यह चल रही है ठीक साटिंग में देखते हैं यह यहां से हम website के अपने theme color change कर सकते हैं चेक करके देख लेजिए इस टाइप का कुछ है ठीक है इस प्रकार से आप यह पूरा अपनी website की जो theme change या color change करना चाहें ठीक है ठीक है दोस्तों यहां से लोगों की setting change कर सकते हैं अगर हम default logo यूज़ करना चाहें अगर default नहीं यूज़ करना चाहें अपना कोई logo यूज़ करना चाहें तो यहां से हम अपना logo चूज़ कर सकते हैं जो हम लोगों लगाना चाहें डिफाल करेंगे इस वीडियो में के वह एडमिनिस्टेटर इंटरफेस ही रखते हैं कि बात यहीं रखते हैं ठीक है यह पीर इस ट्रक्चर इस ट्रक्चर में दोस्तों ब्लॉक है कंटेंट टाइप है मीनू है टेक्जनॉमी है ब्लॉक्स क्या होता है दोस्तों ब्लॉक्स जाने से पहले यह देखिए मैंने इसे इस ट्रक्चर ब्लॉक के अंदर यह डमिनिस्ट्रेट ब्लॉक रीजन्स दोस्तों वेबसाइट्स रूपल के वेबसाइट्स पर यह रीजन्स जो आपको यह यलो कलर में दिखाई दे रहे हैं हेडर फीचर्ड आपको अगर कोई ब्लॉक बना के इसमें रखना है तो आपको यह डीजन यूज़ करना ही पड़ेंगे अगर कोई कस और रीजन एड़ करना चाहें तो भी आप एड़ कर सकते हैं अपनी वेबसाइट में कि और रीजन जैसे हमें यहां फीचर्ड करके एक दिया है इसके न कैसे अड़ करेंगे ठीक है ब्लॉक यहां से ब्लॉक एड़ कर सकते हैं यह से कुछ इस टाइप के ब्लॉक दिये हैं सर्च फॉर्म ठीक है यह इस ब्लॉक्स यहां से दिये हैं यहां से ब्लॉक एड़ करके उसका टाइटल डिस्क्रप्शन देके बॉड़ी में देके उसक पर आप जिस page पे आपको वो व्लॉग शो करना है उस page की setting यहां सिका सकते हैं कभी करेंगे तो और अच्छे से जानेंगे ठीक है, content type किस content type के specific आपको उसी content type के लिए आपको दिखाना है तो वो केवल उसी content type के लिए ही दिखेगा और किस user के लिए दिखाना है keyword administrator के लिए रहेगा only या किसी user को आप assign करते हो उसके लिए ही केवल रहेगा तो यहां से setting रहेगी ठीक है यहां से मिनू से रिल्टर चीजों अब स्ट्रक्चर में जाएंगे तरह देखेंगे ओम जो अगर हम दिख्चक करेंगे केवल होम ही आइकन है यहां पर और और भी मिनू में आड़ करना है तो वेबसाइट में अपने तो यहां से जाके लिंक पर एड़ करेंगे आगे चलके देखेंगे ठीक है कंटेंट अगर वेबसाइट में कोई इस आर्टिकल करेंगे च्पीर आप तक के लिए कि वेबसाइट कर डास बूद आप कर सकते हैं कि मैं जैसे के एक रीकार प्रेट करता हूं ठीक है दोस्तों पीपल के अंदर जाएंगे जैसे अभी एक ही अकाउंट यहां क्रेट किया जो अभी हमने अकाउंट डूपल इंस्टॉल किया था तो एडमीन एड किया था तो यह उसकी इंफोर्मिशन है आप और भी अगर अकाउंट क्रेट करना चाहते हैं यूजर के लि अब तक अड्मिनिस्ट्रेटर पैनेल के लिए हमने कुछ बाते चल्दील कवर की और भी बाते कवर करेंगे जब उसको उसको लाइव एक्जामपल के साथ करेंगे तो आपको जादे अच्छे से आएगा अभी मैंने ऐसी अड्मिनिस्ट्रेटर का जो ओवर्वीव देना था वो मैंने आपको दिया चीक है इस वीडियो के लिए आज के लिए इतने ही रखते हैं